हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपका एजुकेटर विपुल अग्रवाल आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel science and fun पर। तो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्लास 11th का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जो है business studies. उसका क्या सिलेबस है, क्या-क्या उस सब्जेक्ट में आपको पढ़ना पड़ेगा। जैसे कि आप सभी लोग जिन्होंने कॉमर्स ऑप्ट करी है वो क्लास टेंथ से class 11th में जब प्रमोट हुए और कॉमर्स को चूज़ करा तो उनके दिमाग में क्यूरियोसिटी रहती है कि भाई इस स्ट्रीम में हम लोग क्या-क्या सब्जेक्ट पढ़ने वाले हैं। तो बेटा उसमें से एक सब्जेक्ट है आपका business studies. तो उसमें भी आपको एक क्यूरियोसिटी रहेगी कि business studies में हम लोग आखिर पढ़ने क्या वाले हैं, ये सब्जेक्ट आपको किस चीज़ की नॉलेज देने वाला है, ये सब्जेक्ट आपको क्या चीज़ सिखाने वाला है। तो आज की वीडियो में हम लोग यही डिस्कस करेंगे कि ये सब्जेक्ट आपके कौन-कौन से टॉपिक्स को कवर करता है, इस सब्जेक्ट के पढ़ने के बाद आप लोग किन-किन चीज़ों से, किन-किन टॉपिक से आप फेमिलियर हो जाएंगे। चलिए देखते स्टार्ट करते हैं। देखिए आपके जो business studies में टोटल जो चैप्टर्स हैं वो चैप्टर्स हैं आपके टेन, टेन चैप्टर्स हैं और आपका जो एग्ज़ाम होगा वो होगा 80 मार्क्स का। 80 मार्क्स का एग्जाम आपका एग्जाम होगा, 20 मार्क्स के आपके प्रोजेक्ट होंगे, तो आपका जो टोटल स्कोर बनेगा सब्जेक्ट का वो बनेगा 100 मार्क्स। ठीक है, आइए एक एक करके एक चैप्टर को डिस्कस करते हैं कि हर एक चैप्टर में आपको क्या-क्या पढ़ने को मिलेगा। देखो ये चैप्टर का जो फर्स्ट पार्ट है, पार्ट ए, वो है फाउंडेशन ऑफ बिजनेस। आप लोगों को बिजनेस पता तो होगा बट एक जनरल सेंस में पता होगा, आप लोगों को टेक्निकल सेंस में बिजनेस का मतलब नहीं पता होगा कि एक्चुअल में बिजनेस होता क्या है, उसकी जो एक टेक्निकल थ्योरी है, उसका जो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है, आप लोगों को उस चीज़ के बारे में कम आइडिया होगा, लेकिन आप इस सब्जेक्ट में उस चीज़ को बहुत अच्छे से समझोगे। ठीक है, आइए सबसे पहले आप लोग समझोगे बेटा nature and purpose of business. इस सब, इस चैप्टर में आप लोग जानोगे कि बिजनेस पुराने ज़माने में, यानी कि आज से 5000, 7000, 10000 साल पहले क्या बिजनेस होता था। आप ये चीज़ जानोगे कि 10,000 साल पहले बिजनेस होता था या नहीं होता था, किस तरीके से बिजनेस होता था, क्या-क्या उनके पास फैसिलिटीज़ उस टाइम पर थी। सबसे पहले तो आज चैप्टर में हिस्ट्री ऑफ बिजनेस जानोगे, इंडिया के अंदर क्या हिस्ट्री थी। Then इस चैप्टर में आप लोग जानोगे कि एक्चुअल में बिजनेस को बोलते क्या हैं, बिजनेस की डेफिनेशन क्या है, क्या-क्या फीचर्स बिजनेस के होते हैं, क्या-क्या कंडीशंस अप्लाई होनी चाहिए, क्या-क्या कंडीशंस कंप्लाई होनी चाहिए, तब जाकर एक जो एक्टिविटी है वो बिजनेस आपका बनेगा। तो इस सब्जेक्ट में आप पढ़ेंगे कि भाई बिजनेस क्या होता है, बिजनेस का क्या पर्पस होता है, लोग बिजनेस क्यों करते हैं, वो आप पढ़ोगे। Second, forms of business organisation. इस चैप्टर में आप लोग सबसे पहले बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ोगे कि बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है। उसके बाद आप लोग पढ़ोगे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन कितने टाइप्स के होते हैं, कितने टाइप्स के आपके बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होते हैं। जैसे आप लोगों ने सुना होगा सोल प्रोप्राइटरशिप, जब अकेला एक इंसान बिजनेस को चलाएगा, पार्टनरशिप जब कुछ लोग मिलकर एक बिजनेस को चलाते हैं, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली बिजनेस जहां पर एक फैमिली के जो फैमिली के अंदर ही बिजनेस चलेगा, उसी के जो फैमिली मेंबर्स होते हैं वही बिजनेस को आगे चल के रन करेंगे, कोई आउटसाइडर बिजनेस के अंदर नहीं आ सकता। इसी तरीके से आप सेकंड चैप्टर में जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की फॉर्म्स हैं कि बिजनेस कितने तरीके के होते हैं आप लोग ये जानोगे। थर्ड चैप्टर में आप लोग जानोगे private private public and global enterprises. इस चैप्टर में आप लोग जानोगे कि बिजनेस के ओनर कौन कौन से होते हैं, कि एक गवर्नमेंट कौन से बिजनेस ओन करती है, गवर्नमेंट जो बिजनेस ओन करती है उनको क्या बोला जाता है, जो प्राइवेट लोग यानी कि जो निजी लोग बिजनेस को ओन करते हैं उन्हें क्या बोला जाता है। ग्लोबल एंटरप्राइजेस कहने का मतलब वो बिजनेसेस जो कि outside geographical boundaries of India हैं, यानी कि ज्योग्राफ इंडिया की जो ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज है उसके बाद जो बिजनेसेस हैं, यानी कि जो इंडिया में और इंडिया के बाहर जो बिजनेसेस ऑपरेट कर रहे हैं वो कौन से बिजनेसेस होते हैं, इस चैप्टर में आप लोग ये जानोगे। फोर्थ आप चैप्टर में पढ़ोगे बिजनेस सर्विसेज। बिजनेस सर्विसेज में आप लोग पढ़ोगे बेटा कौन सी ऐसी सर्विसेज होती हैं, कौन सी ऐसी सेवाएं होती हैं जो कि बिजनेस की हेल्प करती हैं। देखो बिना सर्विसेज के बिजनेस नहीं चल सकता। एक इकोनॉमी के अंदर बहुत सारी ऐसी सर्विसेज होती हैं जो कि बिजनेसेस को आ, क्या बोलते हैं, पावर करती हैं, एम्पावर करती हैं बिजनेसेस को। बिजनेसेस उन सर्विसेज के बिना इतने अच्छे तरीके से नहीं चल सकते। तो यही वो बिजनेस सर्विसेज हैं जो कि आप बिजनेसेस को एम्पावर करती हैं, बिजनेसेस की हेल्प करती हैं ग्रो करने में। फिफ्थ है एमर्जिंग मोड्स ऑफ बिजनेस। इस चैप्टर में आप लोग जानोगे कि करंट सिनारियो के हिसाब से बिजनेसेस के अंदर क्या चेंज आए। जैसे फॉर एग्जाम्पल ट्रेडिशनली बिजनेस जो होता था पूरा का पूरा फिजिकल मोड में होता था कि किसी को कोई सामान चाहिए होगा उसे घर से निकलना पड़ेगा, मार्केट के अंदर जाना पड़ेगा, वहां से सामान खरीद के अपने साथ सामान घर लेकर आना पड़ेगा। लेकिन आज ऐसा नहीं है। आज जब ऑनलाइन ऑनलाइन मार्केट्स अवेलेबल हैं, फॉर एग्जांपल अमेजोन, फ्लिपकार्ट, जहां पर आप घर बैठे बैठे मार्केट के अंदर एंटर कर सकते हैं और वहां से सामान ऑर्डर कर कर आपके पास वो गुड्स आपके घर पर डिलीवर हो जाएगा। तो क्या इनोवेशंस बिजनेस के अंदर आ रहे हैं, क्या कौन कौन से मेथड्स बिजनेस के अंदर आ रहे हैं जिनकी वजह से बिजनेस करने का जो मोड है वो बिल्कुल ही चेंज हो चुका है। न्यू मोड्स ऑफ बिजनेस हम इस चैप्टर को भी बोल सकते हैं। सिक्स है आपका social responsibility of business and business ethics. बेटा अब बिजनेस तो हम लोग कर रहे हैं, क्या क्या बिजनेस के अंदर होता है हम वो सब चीज़ पढ़ेंगे। इस चैप्टर में हम लोग ये जानेंगे कि बिजनेस की भाई कोई सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है। जिस इकोनॉमी में, जिस सोसाइटी में बैठकर आप बिजनेस कर रहे हो, क्या आपके बिजनेस की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उस सोसाइटी के लिए भी कुछ बिजनेस को सोचना पड़ेगा। इस सब इस चैप्टर में आप लोग इस चीज़ को भी जानोगे। बिजनेस एथिक्स, बिजनेस का व्यवहार व्यवहार क्या होना चाहिए, बिजनेस का क्या एक इम्पैक्ट होना चाहिए सोसाइटी के ऊपर कि बिजनेस सोसाइटी के लिए अच्छा है या ये बिजनेस सोसाइटी के लिए ख़राब है, वो आप इस चैप्टर के अंदर जानोगे।
फिर आपका जब पार्ट बी स्टार्ट होगा तो पार्ट बी में जो आपका सेवेंथ चैप्टर है वो है सोर्स ऑफ बिजनेस फाइनेंस। अब एक बार मेरे को बताओ, जब कोई बिजनेस स्टार्ट होगा तो उस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए ऑफकोर्स आपको पैसा चाहिए होता है, तो वो पैसा आप कहाँ कहाँ से रेज कर सकते हो? आप खुद की कैपिटल लगा सकते हो, आप इक्विटी शेयर्स को इशू कर सकते हो, आप प्रेफरेंस शेयर्स को इशू कर सकते हो, आप कहीं से लोन ले सकते हो, डिबेंचर्स इशू कर सकते हो, कोई गवर्नमेंट की स्कीम से आप पैसा उठा सकते हो। तो जितने भी सोर्सेज से आप लोग पैसा उठा सकते हो अपने बिजनेस को चलाने के लिए, वो आप इस चैप्टर में पढ़ेंगे। एट्थ है आपका स्मॉल बिजनेसेस। स्मॉल बिजनेस बेटा देखो, इंडिया एक ग्रोइंग कंट्री, एक डेवलपिंग कंट्री है, तो इंडिया के अंदर अगर हमें एम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम को दूर करना है तो एक स्मॉल बिजनेसेस, जो छोटे छोटे बिजनेसेस होते हैं ना, उनका बहुत रोल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, उनकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इस चैप्टर में हम लोग यही देखेंगे कि एक्चुअल में स्मॉल बिजनेसेस होते कौन कौन से हैं, उनका इंपॉर्टेंस इंपैक्ट इकोनॉमी के ऊपर क्या रहता है और गवर्नमेंट क्या इनिशिएटिव ले रही है ऐसे स्मॉल बिजनेसेस को एम्पावर करने के लिए। नाइन्थ है आपका इंटरनल ट्रेड। इंटरनल ट्रेड आपका वो बिजनेस, इंटरनल ट्रेड आपका वो बिजनेस एक्टिविटीज, वो खरीदना और बेचना जो कि इंडिया के अंदर होगा, इंडिया की ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज के अंदर होगा। बात समझे नहीं समझे? एक कंट्री की ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज के अंदर अगर आप बिजनेस चला रहे हो तो उसे बोलेंगे आप लोग क्या? इंटरनल ट्रेड। वहीं अगर उसका अपोजिट देखें, अगर आप कंट्री की ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज के बाहर अपने बिजनेस को लेकर जा रहे हो तो उसे हम लोग बोलेंगे क्या? इंटरनेशनल बिजनेसेस। तो ये कुल मिलाकर आपके दस चैप्टर हैं, जिसमें कि आपका जो चैप्टर नंबर वन वन और टू है वो कैरी करता है आपके सिक्सटीन मार्क्स, आपका chapter number three and four carry करता है आपके फोर्टीन मार्क्स, आपका chapter number five and six carry करता है आपके टेन मार्क्स, जो कि आपका पार्ट वन बनाते हैं और पार्ट वन आपका आता है फोर्टी मार्क्स का। पार्ट बी में आपके चार चैप्टर्स हैं, जिसमें कि chapter number seven and eight carry करेंगे twenty marks and chapter number nine and ten भी कैरी करेंगे ट्वेंटी मार्क्स, जो कि मिलाकर पार्ट बी फोर्टी मार्क्स का बनाते हैं। जो कि आपका थ्योरेटिकल एग्जाम जो होगा वो एटी मार्क्स का होगा, ट्वेंटी मार्क्स आपके प्रोजेक्ट है। इस तरीके से आपका एक हंड्रेड मार्क्स का सब्जेक्ट बनकर तैयार होता है। और अब बच्चों मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि लास्ट ईयर के सिलेबस से और इस साल के सिलेबस में क्या चेंजेस हैं। तो बच्चों इस साल के सिलेबस में एक टॉपिक आपका ऐड हुआ है, जो कि टॉपिक आपका ऐड हुआ है यूनिट नंबर थ्री आपका इस यूनिट में आपका टॉपिक ऐड हुआ है, जिस टॉपिक का नाम है आपका जॉइंट वेंचर, जिस टॉपिक का नाम है आपका जॉइंट वेंचर। ये टॉपिक ये टॉपिक आपका एक नया टॉपिक ऐड हुआ है जॉइंट वेंचर, और एज सच लास्ट ईयर से कोई भी डिलीशन नहीं करा गया है। तो आई होप कि आप लोगों को इस वीडियो में समझ में आ गया होगा कि आप लोग बिजनेस स्टडीज़ के अंदर क्या पढ़ने वाले हैं, ये सब्जेक्ट आपको किस चीज़ की नॉलेज प्रोवाइड करने वाला है। साथ ही साथ आपको ये भी पता लग गया कि इस बार कौन से चेंजेस आपके सिलेबस के अंदर आए हैं। बस एक सिलेबस ऐड हुआ है जो है जॉइंट वेंचर।